कुझ काहो, कुझ सुनो, कुझ काहो, कुझ सुनो कुझ से सुन रहे हो, खाल सा कॉलेज रेडियो 90.8 FM, शिरी अनन्द पुर साहे नानी पॉआरे रगं, नानी पॉआरे रगं सुन रहे हैं, 90.8 FM, खाल सा रेडियो, मैं एश्वरया भारदाज, आपका सौगत करती हूँ, शोह सामाज एक सौरोकार में, आज मार साथ अपस्तित हैं, श्री गुरूतेग भादर खाल सा कॉलेज में कारे रत, एरिकल्चर डिपार्टमेंट में प्रफेसर डॉक्टर मैं आपका बहुत स्वागत है, हमारे सूडियो में आने के लिए, हमें सबसे पहले बताईए कि मश्रूम होता क्या है? और उसके जो बीज हैं, वो छोटे-छोटे पाउडर के फॉर्म में होते थे, जो हमें पत्ते पे दिखाई देते थे, पर कुछ एक फंजाई, कुछ एक शुष्म जीवी ऐसे होते हैं, जो बड़ी फ्रूट्स बनाते हैं, तो जो आपका बटन मश्रूम है, धींगरी मश् सकते हैं, तो लोकल भाशा में अगर मैं किसान भाईयों को समझाना चाहूं, तो खुम बेग तरे का मिश्रूम है, जो कि आप सबजी की तरे आप जिसे खाते हैं, अपर माम आप हमें बताएं कि मिश्रूम की वस्षिष्टा क्या होती है, और खाने में और भोजन में इसकी मातरा में पाये जाते हैं, कार्ब की जरूरत हमारे डेली नीड्स में हैं, आपके हर चीज में कार्ब तो होता ही होता है, विटामिन्स और मिनरल्स प्रोटीन सब में पाये जाते हैं, पर सबसे अच्छी चीज जो यहां पर यह रहती है, कि जो मिश्रूम हैं, इनमें सब च जिए रख कमी से होने वाली किसी भी ममारी से बच सकता है. आप हमें बताएं कि मिश्रूम को क्या हम अपना सकते हैं? जी नहीं, प्रमुख सरोथ के रूप में तो नहीं, पर हाँ प्रोटीन का स्रोथ जरूर है, कि अगर आप बोलें की आप जिसे अगर आप से अगर आप सिर्फ मेंडा खाएं मेदे की रोटी खा रहे थोड़ी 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 मात्रा में दे रहा हैा और कुंछ एक जो चीजए होती है है उनमें कोई एक चीज ज्जाद तो आपकी जो फिश मच्छी होगी मीट हो गया अंडा हो गया इसके अंदर जो प्रोटीन है वो 14 से 19 प्रसंट होता है तो अगर आपने 100 ग्राम अगर मीट खाया तो आपको 14 से 19 प्रसंट जो है आपको आपकी बॉड़ी में प्रोटीन आया तो वो प्रमुक्स रोत है इसमें 4 प्रमुक्स रोत तो नहीं पस्त्रोत के रूपे आप यूज कर सकते हैं पर अगर इसको मैं देखू सबजियों और फ मैं पूर्ट प्रमुक्स राप्त होती हैं देखिए एक मिश्रूम 100 ग्राम अगर में परूटिंग बॉड़ी है या जो फल है 100 ग्राम उसका फल मैं अगर माणो तो पानि है पानी जिसके अंदर खूब सारे मिनरूल्स और वाइटामिन्स बहाए पड़े है इसके अलाबा उसके पास 4-5% fiber रहता है बाकी crude protein है उसके अंदर ठीक है जी तो अगर कोई इंसान आपका 100 gram वो खारा दे 90% पानी है पानी शीर से बाहर चला जाएगा आपकी भूप तो शांत हुई हुई पर आपके पास क्या आगे आप जुरूरी पोशकत तो जो है जो आपकी body को मिल जात देखिए अगर minerals की बात करूं तो mushrooms में calcium, phosphorus, potassium, copper, iron यह काफी मातर में पाए जाते हैं इसके अलावाद जो mushrooms की और बहुत ही सुन्दर बात है कि हमारे जो amino acids है Amino acids क्या होते हैं देखिए जो proteins हैं वो बनते हैं amino acid से , उसलों बना लेता है पर सात amino acids ऐसे हैं जो हमारी body नहीं बना सकती वो हमें बाहर से लेने पड़ते हैं और mushrooms में ये 7 के 7 essential amino acids होते हैं तो इसलिए ये काफी important है इसके लावा आपने पूछा कि vitamins कितने होते हैं कौन-कौन से vitamins होते हैं तो mushrooms में vitamin B1, B2, pentothenic acid, biotin और folic acid होते हैं और इन में से जो आपका biotin और pentothenic acid ह ये बालों के लिए बहुत अच्छा होता है जिन लोगों कोई बालों की समस्या है ग्रे हेर्स हो रहे हैं ये बाल जढ रहे हैं तो उनके लिए आप कभी भी doctor के पास जाएं टर्मेटरोजिस के पास तो वह हमेशा आपको बोलेगा बायोटिन का सप्लिमेंट देगा खाने के लिए तो आपको बायोटिन के सप्लिमेंट की कोई जरुरत नहीं प्रचूर मातरा में मिश्रूम को अपनी डाइट में लाइए और स्वस्त बाल पाईए जैसे कि हमें बता है कि मिश्रूम के बहुत तरह के प्रकार होते हैं जो ह जहरी ले भी होते हैं जब हम न्यूजवेपर में देखते हैं कि एक मश्रूम की सबजी बनाए किसी परिवार ने खाई और पूरा का पूरा परिवार खतम हो गया तो यही होता है कि लोग जंगल में या फिर आले द्वाले होने वाले कहीं पर भी जो उनको आसपास दिखत कोई सहत में कोई प्राबलम नहीं आएगी ना वह जहरी ले हैं कि वह हम अपने अप उगा रहे हैं पर हाँ अगर आप बाहर से कहीं से भी कोई जंगल से मश्रूम ला रहे हैं उसकी गरंटी नहीं ले सकते जब तक कि आपके पास कोई एक्सपर्ट ना हो बताने वाला कि हा कि मुश्किल है। पी बहुत सारे टैस्ट और बहुत एक्सपर्ट के बाद इस चीज़ को समज़ पाते हैं कि यह जघ्रिला है फिरह प्र भी कहीं न कहीं गल्ती हो जा जाती हैं हम एक्सपर्ट होते हूए भी कभीं बी किसी मश्रूम को फ़र्स टयंट में कभीं नहीं खा अगर आपने कोई मश्रूम काटा या आपने कोई मश्रूम तोड़ा तो उसे तोड़ने के बाद दूदिया रंग का कोई सबस्टांस या दूद जहजा हमारे के बर यह पोद्य के पत्तों से निकलता है तोड़ने पर वैसा कुछ भी निकल रहा है तो वो मश्रूम जहरीला ह हो सकता है उसके अलावा अगर उसे काटने पर वो अपना रंग चेंज करें तब भी आप उस मिश्रूम को ना खाए जादा पके हुए यह सड़े हुए गले हुए मश्रूम अगर आपको दिखते हैं उनको भी उन गुरेस करें उन्हें खाने से उन्हें बनाने से और कोई भी उसक्ता है तो एट्लास तो यही कहा जा सकता है कि अले सटिल आपको पता एकुछी एक्षपीड़ेंस बंदे ने यह तिर आपने उस जगेंसे ओंद यह आपको पहचान नहीं है तो आप ना खाए मार्केट में मिलने वाले जून से आंतर्शों से आंतरीय्ट पर लोगों क मशनों आपके कोशिकांगे आपकी आरबिसिसonse लाल लाको को रखु रुक रख्ट के करनों पर धर काँ सब्सángान करें एगई कुछ आपके टिशूस पर कारें के कोई आपकी लीवर को को आपकी आनतों को अफेक्ट करूण जिसे हमारे पास अमारे पास अमेनिता स्पीशिज होती है अगर आपके कोशिकाओं पर नाल रक्त कड़ों पर एक्ट करता है और उनको खतम करता है पिर बॉलिटिस लेक्टेरियस रसूला नाम के जो यह हमारे मश्रूम है यह गैस्ट्रिक पॉइजन होते हैं मतलब आपके गैस्ट्रिक सिस्टम आपके पेट आपकी आंतों वहां जाके यह टॉक्सिन यह जहर प्रड्यूस करके आपको खतम करते हैं या फिर जरूरी नहीं कई बार आपकी तब्यती खराब होती है आपको उल्टी है वामिटिंग है न चक्कर आना ऐसे ऐसे आप लोगों को सिम्टम दिखाई देना शुरू होते हैं पिर आपका इनोसाइबे कलाइटोसाइबे करके मश्रूम मिलता है वह भी दिखने में यह भी नॉर्मल मश्रूम पर यह सबसे खतरनाक होते हैं क्योंकि यह एक्ट करते हैं आपकी नर्वस सिस्टम पर सीदेन नसों पर काम करते हैं और उनको खतम करते हैं पिर आगे आपका कोप्राइनस वैसे तो जहरीला मश्रूम नहीं है नॉमल मश्रूम में इसको लोग खाते भी होते हैं छत्री की खुली चत्री होती है जैसे आप नॉमल चाता होता है उसी तरे का यह दिखता है और जहां भी आपका धेर होता है गोबर का धेर वहां पर यह पाया जाता है इसको नॉमल खाने पर कोई फरक नहीं पर अगर इस मश्रूम के साथ आपने शराब पीली तो ज़रूर जहर प्र करता है बड़े पराने जमाने में इसको लोग यूज ट्राइबल लोग इसको यूज भी करते होते थे हैलुसिलेशन के लिए जैसे को तंतर विद्या वाले लोग हैं जिनको इस चीज का ज्यान था कि यह क्या चीज करता है कि इस चीज करता है वह इसको यूज करते थे लो और हम नॉर्मल सबसे ज़्यादा जो खाते हैं जो आपको आम तोर पर मार्केट में भी दिखाई देता है गैरिकर बटन मश्रूम वह है देन आपका प्रोटस धिंगरी मश्रूम देन आपका वॉल्वे रेला पैडी स्ट्राव मश्रूम प्राली मश्रूम जो होता है इसके अलब दूदिया मश्रूम भी आता है यहां के बीच में गारे और दूखिण भी तक myths मॉइं भी तक सिमित यहां हम बाता है कrites करें बटनestic मॉइं में सब्से जड़ा पोस्टिक कॉन है? देखे वैसे तो कई लोग कहते हैं बटन मश्रूम बहुत पॉस्टिक है कोई कहते हैं धिंगरी बहुत पॉस्टिक है देखे पॉस्टिक में बहुत कम अंतर है पॉइंट्स का फरक है लेने की बात है अगर आपको मैं अगेरिकर्स की बात करूं जैसे देखे तो अगेरिकर् क्लेशियं की कैल्शियम की मात्रा जो है अधिक है वाइटमिन वाइटमिन ए सsm?, वाइटमिन अपने आपनने विशेश i यह नहीं कि वह ना खाए पर साथ में अगर उसे मश्रूम लेना है तो अच्छा है क्योंकि वह उसमें रिच है केल्शियम के लिए भी आप वो ले सकते हैं और अगर आपको स्किन की कोई प्रॉब्लम है तो आप डर्मेटाइटिस जैसे है तो आप रोटस के ऊपर जाए अप अगर हम किसानों के बात करें तो मश्रूम की खेती पंजाब के किसानों के लिए कितनी लाबदायक है अप इस पर कुछ प्रकाश चाहिए जी देखे जो इसकी आप मैं खेती की बात करूं तो यह शुरुवात हुई थी ती वह प्रोफेसर उन्होंने काफी ज्यादा जो कं पोस्टिंग और इसको उगान एसी खेती के बारे में काम किया शुरुवात भले ही वहां से हुई वहां आज हब है मश्रूम का पर बंजाब भी कहीं पीछे नहीं रहा पंजाब एगरिकल्चर युनिवर्सटी के काफी प्रयासों के कारण यहां पर बड़े लेवल पे लो मात्रा में है और मश्रूम को उगाने के लिए मिट्टी कम पराली और भूसा जाधा चाहिए तो यहां जादा है तो रौ मटीरियल जहां होगा वहां कॉस्ट कम पड़ेगी यही चीज़ जब हमें हिमाचल में करनी होती है बड़े स्केल पे तो हमें पंजाब से तूड़ी और धान तो होता ही होता है तो उनके पास तो फ्री का मटीरियल है करना क्या है सिर्फ उसके अंदर बिजाई करनी है बीज डालना है और एक कमरे में रखना है यह बंद कमरे की खेती है बस बीज डालके रखना है और फ्रूट खाना है तो इसलिए पंजाब के लिए पंजा अगर बात करने महिलाओं और यूबखों की तो वो भी इस खेती को अपना सकते हैं बिल्कुल जी बिल्कुल बहुत ये खेती क्यूंकि बंद कमरी खेती है इसलिए महिलाएं बच्चे पुरुष बूड़े बजूर्ग सब इस खेती में इन्वाल्व सते हैं इसकी ब्यूटी रख रखाव इन में से कोई भी कर सकता है तो ये उनके लिए बहुत अच्छा है जो लोग बेरोजगा घर में बैठे हैं उनके लिए भी जब तक खाली सब्सक्राइब कुछ नहीं कर रहे हैं तो अगर एक कमरे में अगर वो मिश्रूम की खेती सीख के मिश्रूम के बैग लगा लेते हैं तो कोई नुकसान नहीं है बैठे बैठे खर्चा उतना है नहीं अपना पांस साथ हजार में वो एक छोटे लेवल से जो है शुरुवात कर सकते हैं अगर सिर्फ बैग रखने हैं अगर उन्हें बैग खुद बनाने तो थोड़ा सा काम जादा होगा तो क्य अगर में हमें इसकी सीख मिल जाती जैसे अब यहू लगाना दहान लगाने के लिए आपको स्पेशल ट्रेनिंग की जरुरत ने क्यूंकि आप बच्पल से लगाते आ रहे हैं तो देखते आ रहे हैं पर मश्रूम की खेते क्यूंकि अभी कुछ समय पहले कुछ दश को पहल इसकी ट्रेनिंग जो है हमारा पंजाब एकरिकल्चर यूनिवर्सिटी अपने केमपस में भी देती है इसके लावा कृशी विज्ञान के इंदर हमारे हरे एक पंजाब की डिस्टिक में अस्टाबलिष्ट है वो लोग भी जैसे आज कल सब्टेंबर में हमारा साथ दिन का कैंप लगाता वहां भी यह सिखाई जाती है इस बार से हम लोग अपने खालसा कॉलेज नंदपूर साहब में भी अपने किसान भाईयों के लिए बेहनों के लिए उनकि वो दूर नहीं जा पाते ट्रेनिंग के लिए तो नवंबर दिसंबर में हम लोग प्लान कर रहे हैं क कि उनने मश्रूम की खेती अपने यहां कॉलेज में ही सिखाएं क्योंकि बच्चे यहां पर अलड़ी दो साल से खेती कर रहे हैं सीख रहे हैं वह जो किसान भाई घर में बैठ बैठने वहने उसीख आरे थे तो हमने शरुबात कि इस बार की इस बार हम उनने यहां बुला करना है या केबल बैग रखके घर में देख रहे करनी है तो देख रहे के लिए तो मेरे खाल से एक दिन की ट्रेनिंग बहुत होती है पर अगर आपने बैग बनाने हैं खुद से खुद का बड़ा काम करना है तो six month की minimum training जो है हम लोग एडवाइस करते हैं कि जरूर ले अगर अगर हमारे किसान भाई थोड़े बाहर के इलाकों के हैं पंजाब से बाहर के तो वहां पर हिमाचल में भी हमारे जितने भी अगरिकल्चर यूनिवर्सिटी है होटी कल्चर यूनिवर्सिटी है सोलन में वो इसके इलावा हमारे पास direct rate of mushroom research है वहां पर भी इसकी training जो है व अगर हम बटन मश्रूम के बारे में बात करें तो उसको उगाने का तरीका क्या है बटन मश्रूम के लिए हमें बड़ी सारी चीजे चाहिए इसकी दो तीन तरीके हैं इसे चोटी विधी, लंबी विधी, इंडोर विधी यह तीन तरीके हैं उसको उगाने के लिए जो छोटी विधी और इंडोर विधी है वो जो है उसके ने थोड़ा से एक्विप्मेंट भारी चाहिए मतलब महेंगा एक्विप्मेंट है और सेटलमेंट करनी पड़ेगी पर अगर आप ज्यादा पैसा ना खर्च करके कम लागत में काम शुरू करना चाहते हैं जैसे आप कोस्ट कॉफ कल्टिवेशन दू उतनी ही कम हो जाएगी ठीक है इसके लावा अधिक उपज और बिमारियों से रहित खोम और पादन के लिए हम छोटी और इंडोर विधी लेते हैं अगर हम खाद की बात करें तो खाद में आप इस्तमाल होने वाले समग्रियों के बारे में हमारे श्रताओं को बताएगे में अबस्तरत आपको बता देती हूं सुतर नबर हैं इसमें हमें चहिए गेहों का भूसा या तूडी 300 किलो केल्शियं अमोनियम नाइट्रेट एंग्न खाद नॉम-णेयर्स करते ही हैं यहांपर हम लोग यूज़ करते ही यह नौकिलो मूरेट ऑफ पटैश 3 किलो, सूपर फॉसफेट खाथ 3 किलो, चोकर 15 किलो, जिपसम 20 किलो इसके हलावा सूतर नंबर 2 अगर मैं बोलू यहाँ पे हमने चीजे कम कर दी ताकि लोगों को याद भी रहे और प्रोडक्शन भी ठीक है इसमें हम भूसा और पुवाल लेते हैं, उस वाले में सिर्फ भूसा लिया था, इसमें भूसा और पुवाल दोनों लेंगे, करीब 6 इंच कटा हुआ, बराबर मातरा में 300 किलो यानि कि 500 किलो भूसा, 500 किलो पुवाल, पिर कैल्शे ममोनियम नाइट्रेट 9 किलो, यूरिया 4 क चोककर 15 किलो और जिपसम 20 किलो और इनके इस मिश्रन को हम लोग किसी भी विदी, लंबी विदी, छोटी विदी और इंडोर विदी, इन तीनों विदियों में कोई भी विदी जो आपको सूट करती है, उसके हिसाब से हम इसको डाल सकते हैं